अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज आप लोगों के लिए winters special chicken corn soup की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत आसान रेसिपी है, घर में मौजूद चीज़ों से ही आप इसको बना सकते हैं। सूप बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून नमक, तकरीबन एक पाव यानी 250 ग्राम चिकन हड्डियों के साथ और पाँच से छः कप पानी, इसको कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। अलावा वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर, हाफ़ टी स्पून Chinese नमक या Ajinomoto, दो अंडों की सफ़ेदी, इसको आप फेंट के रख लें, चार से पाँच tbsp cornflour और वन थर्ड कप उबली हुई मकई। आखिर में सूप को सर्व करने के लिए चार टेबल स्पून सिरके में दो से तीन हरी मिर्चों को आप काट लें और इसके अलावा Soy sauce आपको चाहिए होगा और इसी तरह फोर टेबल स्पून सिरके में one table spoon chilli paste आप ऐड कर लें। चिली पेस्ट या चिली सॉस जो भी घर में मौजूद है आप उन दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको चाहिए होगी Papdi, इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, बट ये optional है, आप चाहें तो ना डालें। अब सबसे पहले सूप की तैयारी के लिए कॉर्नफ्लावर में आप पानी शामिल करके इसका मिक्सचर तैयार करके एक साइड पे रख लें। सेकेंडली, जो मकई है उसको आप पैसल में थोड़ा सा कूट लें, आप चॉप भी कर सकते हैं चॉपर में या फिर नाइफ़ से भी आप चॉप कर सकते हैं। नंबर थ्री, अब एक पॉट लें, उसमें पाँच से छः कप पानी डालें, चिकन ऐड करें, हाफ़ टी स्पून नमक डालें, वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और एक बॉयल आने का वेट करें। बॉयल आने के बाद medium flame पे 10 से 15 मिनट इसको पका लें। यखनी बिल्कुल तैयार है। अब चिकन के पीसेस निकाल के इसको 10 मिनट के लिए ठंडा कर लें। चिकन के छोटे छोटे पीसेस कर लें हाथ से, ताकि अगर कोई हड्डी आए तो आप उसे फील कर सकें, और ये करके आप इसको एक साइड पे रख दें। अब जो यखनी है उसमें शामिल करें नमक, काली मिर्चों का पाउडर, Chinese नमक, चिकन और मकई भी शामिल करके इसको अच्छे से मिक्स करें और एक बॉयल आने का वेट करें। चिकन और मकई आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जब बॉयल हो जाए तो इसमें थोड़ा थोड़ा कॉर्नफ्लावर ऐड करते जाएं और हाई फ्लेम पे साथ में चम्मच भी चलाते रहें। सूप को आप जितना गाढ़ा करना चाहते हैं उतनी इसकी थिकनेस रखने के बाद अब आप इसमें अंडों की सफ़ेदी शामिल करके मुसलसल चम्मच चलाएं ताकि वो अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो जाए और उसके बड़े बड़े टुकड़े ना बन जाएं। इसको एक से दो मिनट पका के आप आंच बंद कर दें। अब आखिर में हस्बे ज़ायका मिर्चों वाला सिरका डालें, चिली सॉस, Soy sauce और Papdi ऐड करके इसको गरम गरम सर्व करें।
उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। बहुत ही सिंपल, बहुत टेस्टी सूप बनता है, तो ट्राई ज़रूर करें, मुझे फीडबैक दें। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे फेसबुक पेज को भी ज्वाइन कीजिए। मुझे दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।